Flipkart, Axis Bank, Credit Card दोस्तो इस Credit Card के बारे में मेरे पास बहुत से कॉमेंट आते हैं जैसा कि ये Credit Card कैसा है, इसको कैसे लिया जाता है, क्या फीसेंट 24 हैं, क्या क्या आपर डोकुमेंट चाहिए होंगे क्या क्या इस Credit Card में Benefits मिलते हैं तो दोस्तो आपके सभी Confusion इस वीडियो में दूर होने वाले हैं अगर आप इस Credit Card को लेना चाहते हैं, तो मैं आपसे कहूँगा आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देख लेना चाहिए क्योंकि आज कि इस वीडियो में मैं आपको इस Credit Card का पूरा Review देने वाला हूँ मैं इस Credit Card को लगबग एक साल से यूज कर रहा हूँ, इस Credit Card की सभी Information आपको इस वीडियो में मिलने वाली है और दोस्तो एंड में मैं आपको अपना भी Opinion दूँगा, आपको एक Credit Card लेना चाहिए या फिर नहीं तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तो आप देख सकते हैं, हम Axis Bank की Website पर आ चुके हैं यहाँ पर हम बताएंगा आपको Flipkart Axis Bank Credit Card के बारे में सबसे पहले हम सुरुआत करेंगे इसके Benefits के साथ जैसा कि यहाँ पर साप साप लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर Unlimited Cashback मिलता है Benefits से सुरुआत करें तो 5% का Unlimited Cashback आपको Flipkart और मिंतरा से सोपिंग करने पर मिलेगा 4% का Cashback आपको Clear Tip, Curefit, PVR, Swiggy, Tata Play and Uber पर मिल जाएगा बाकी 1.5% का Cashback आपको बाकी सभी Spans पर मिल जाएगा इस Credit Card के Man Benefits की बात करें तो यहाँ पर आपको Unlimited Cashback, साथी Welcome Benefits भी है Airport Longe Axis भी है और Fuel Surcharge Waiver के Benefits इस Credit Card में है एक-एक करके सभी Benefits के बारे में बात करेंगे तो सुरुआत करते हैं Welcome Benefits से मतलब जब आप इस Credit Card को लेंगे ताब आपको क्या Benefits मिलने वाले हैं तो 1100 रूपीज के Benefits आपको मिलेंगे जब आप इस Credit Card को लेंगे जोइनिंग Benefits के रूप में Cashback की बात कर लेते हैं हर ट्रांजक्शन पर आपको Cashback मिलेगा 5% का Limited Cashback आपको Flipkart and Mintra पर मिलेगा साथी 4% का Cashback आपको इनके Preferred Merchants पर मिलेगा इनके जो Merchants है उनकी लिस्ट आप यहां से चेक कर सकते हैं इस पेज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा 1.5% का Cashback आपको आपकी बाकी सभी Spence पर मिल जाएगा जो भी Cashback आप कमाएंगे वो आपकी Next Month Credit Card Statement में डारेक्ली एड हो जाएगा आपको यहां पर Airport Loan Axis का Feature भी मिलता है आप 4 Complimentary Airport Loan Axis ले सकते हैं एक Calendar Year में आपको इस Credit Card में Fuel Surcharge Waiver का Benefit भी मिल जाता है 1% का Fuel Surcharge Waiver आपको इंडिया के सभी Fuel Station पर मिल जाएगा 400 से लेकर 4,000 की ट्रांजेक्शन के बीच में Maximum Benefit आप 400 रुपीज तका ले सकते हैं Next Benefit आता है यहां पर Dining Delights इनके जो Partner Restaurant है वहां पर विजिट कीजिए वहां पर भी आप up to 20% का Discount ले सकते हैं Partner Restaurant की लिस्ट भी आपको यहां पर मिल जाएगी Click Here पर Click कीजिए आपको यहां पर Updated List मिल जाएगी अब हम सीधा चलते हैं Welcome Benefits पर जब आप इस Credit Card को लेंगे तो आप यहां पर जब एक Transaction कर लेंगे तो आपको 500 रुपीज का Flip Card का Voucher इस Credit Card में मिल जाएगा और 15% का Cash Back up to 500 रुपीज का आपको आपकी मिंतरा की First Transaction पर भी मिलेगा नेक्स्ट Welcome Benefit है Swiggy का 50% का Instant Discount up to 100 रुपीज का आपको Swiggy की First Transaction पर मिल जाएगा आपको यहां पर Code को यूज करना होगा Axis FK New तो दोस्तो हमने इस Credit Card के सभी Benefits, सभी Features को देख लिया है अब देख लेते हैं Elisibility and Documentation को मतलब इस Credit Card को लेने के लिए आपको पास क्या Elisibility और Document होने चाहिए आपकी उमर 18-70 के बीच होनी चाहिए साथ ही आपको यहां पर Document की बात करतो Pen Card आपके पास होना चाहिए या फिर आप Form 60 भी दे सकते हैं Identity Proof के तोर पर Passport, Driving License, Pen Card या फिर आधार कार दे सकते हैं अब दोस्तो सबसे Most Important है Fees and Charges तो चलिए देख लेते हैं इस Credit Card के Fees and Charges तो दोस्तो इस Credit Card की Joining Fees है 500 रुपीज और Annual Fees है आपको Second Year से लगेगा 500 रुपीज और या पर दोस्तो इस Credit Card से अगर आप एक साल के अंदर 2,00,000 रुपीज खर्च कर देंगे जो आपकी Annual Fees हो कट हो जाएगी आपको नहीं देनी होगी अगर आप अपने Family Member को Add-on Card दिलवाते हैं तो उसकी भी Joining Fees और Annual Fees निल है Cash Payment Fees 100 रुपीज है Duplicate Statement Fees भी आपका कट हो जाएगा वो भी आपको नहीं देना होगा Next Charges की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर उसके बाद आता है Outstation Check Fees वो भी आपका कट हो जाएगा नहीं देना होगा Mobile Alerts की बात करें तो वो भी विल्कुल Free House के लिए भी कोई Charges नहीं है Total Listing Charges भी निल है, Balance Inquiry Charges भी कट हो जाएगे नहीं देने होगे Finance Charges की बात कर लेते हैं 3.6% का पर मंत आपको Finance Charges देना होगा 52.86% का पर एनम यह Charges होगे 48 Days का आपको Interest Free Period यहाँ पर मिलता है उसके बाद यह Charges लागू होगे Cash Withdrawal Fees की बात कर लेते हैं कभी भी Credit Card से आपको पैसे विड्रो नहीं करने चाहिए लेकिन अगर आप करेंगे तो 2.5% आपको Cash Amount का यहाँ पर Charges देना होगा जो मिनिमम 500 रुपीज होगा उसके उपर जाएगा तब 2.5% लगेगा अब बात कर लेते हैं Over Due Penalty यानि Late Payment Fees की अगर आपका Amount Due है आपने Payment नहीं किया है 500 रुपीज का Amount Due है तो कोई Charges नहीं है 500 से 5000 के लिए अगर Amount Due है तो 500 रुपीज का Charges है 5000 से 10,000 तक 750 रुपीज के Charges है और 10,000 से उपर 1200 रुपीज के Charges है Over Limit Penalty की बात कर लेते हैं 2.5% लगेगा Over Limit Amount का Minimum 500 तो लगना ही लगना है 500 से उपर जाएगा तब 2.5% लगेगा Foreign Currency Transaction Fees की बात करें तो 3.5% होगा Transaction Value का और साथी दोस्तो reward redemption fees भी यहाँ पर नहीं है मतलब जब भी आप reward redeem करेंगे तो आपको कोई भी यहाँ पर Charges नहीं देने होंगे तो दोस्तो यह से भी Charges हैं इस Flip Card Axis Bank Credit Card में तो दोस्तो अभी तक मैंने आपको इस वीडियो में सभी benefits, features, fees and charges, eligibility क्या document चाहिए होंगे सभी चीजों के बारे में आपको बता दिया है अभी तक overall कहूँगा Credit Card दोस्तो अच्छा है Soaping वगरा के लिए ये Credit Card एकदम जबरदस्त है एक साल से मैं इसको यूज कर रहा हूँ मुझे कोई भी problem नहीं आई है बाकी लेना या ना लेना वो आपके उपर है इस Credit Card को आप Axis Bank की EC website से भी apply कर सकते है Flip Card app से भी apply कर सकते है वेब साइट का लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा तो दोस्तो ये पूरा रेवियू था इस Flip Card Taxis Bank credit card का अगर आपको पसंद आया तो दोस्तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को भी subscribe जरूर कर लीजेगा हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो